जज़ की पीवी के तिशद्द का शिकार होने वाली बच्ची रिजवाना के वालत और वालदा के साथ हूँ मैंने रिजवाना से भी मुलाकात की है और मैं आप सब को अच्छी ख़बर यह देना चाहता हूँ कि रिजवाना की तबियत सेहर पहले से बहुत बेतर है मुकमल ठीक नहीं है मुकमल वक्त लगेगा उसको ठीक होने में यहां का जो हसबताल का हमला है डॉक्टर्स है उनका शुक्रिया दाल करना चाहता हूँ कि रिजवाना को बहुत अच्सी ट्रीटमेंट दे रहे हैं लेकिन इसके साथ साथ मैं याद भी करवाना चाहता हूँ आप सब को कि वो फातून जिसने रिजवाना पर तशबू किया था जजज की दीवी वो अभी जमानत पर है केस चल रहा है हमें ये मतालबा करते रहना है कि रिजवाना को इंसाफ मिलना चाहिए उसके वालदैन को इंसाफ मिलना चाहिए अभी तक जजज साम शामले तफ्तीश भी नहीं हुए इस वाक्या को तकरीब तीन मनी ने कुछा चुका है तो हम रिजवाना के वालदायन के साथ रिजवाना के साथ करड़े हैं अजज साथ